आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल the digital gaurav में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले Telegram marketing के बारे में कि किस तरह से Telegram marketing आप कर सकते हो, क्या-क्या बेनिफिट है Telegram के और किस तरह से आप आपके चैनल को Telegram पे ग्रो कर सकते हो। ये कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं जिनके बारे में आज की इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें और अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि हम ऐसा नॉलेजेबल कंटेंट रेगुलर लाते रहते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने एक वैल्यूएबल कंटेंट दिया ऑडियंस को, जिसके थ्रू आपका फॉलोअर बेस बढ़ा। अब जैसे आपका फॉलोअर बेस बढ़ा तो जो भी आपके पास प्रोडक्ट सर्विस थी उसके बारे में आपने मार्केटिंग करी आपके सोशल मीडिया platform के ऊपर, जहां से आपके प्रोडक्ट सर्विस की सेलिंग हुई, जिसके थ्रू आपका रेवेन्यू जनरेट हुआ। ये एक प्रोसेस होती है सोशल मीडिया मार्केटिंग की। ब्रांड बिल्डिंग हो गया, प्रोडक्ट सर्विस की मार्केटिंग करना, सेलिंग करना, ये सब चीजें हम सोशल मीडिया मार्केटिंग से कर लेते हैं। सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास कुछ एक्स नंबर ऑफ फॉलोअर है आपके इंस्टाग्राम के ऊपर। अब उतना एंगेजमेंट तो आपकी पोस्ट जो आप डालते हो, जो वीडियो डालते हो, उस पर तो आता नहीं है। मतलब फॉर एग्जाम्पल आपके पास वन लाख फॉलोवर है तो आपकी पोस्ट के ऊपर फाइव थाउजेंड लाइक मैक्सिमम आ जाएंगे, इससे ज़्यादा लाइक नहीं आता, इससे ज़्यादा एंगेजमेंट नहीं आता है। मतलब सोशल मीडिया platform के एल्गोरिथम अलग तरीके से वर्क करती है, वहाँ पे सारी चीज़ें अलग तरीके से वर्क करती है। लेकिन Telegram पे आप आपकी खुद की कम्युनिटी बना सकते हो, community in the form of channel, community in the form of group, जिसके थ्रू जब भी आपके प्रोडक्ट सर्विस की मार्केटिंग करोगे, एक अच्छा कंटेंट दोगे Telegram channel पे, सो वहाँ पे एंगेजमेंट बहुत ज्यादा आता है। अगर आप खुद Telegram use करते हैं तो आपने खुद देखा होगा कि लोगों के कितने ज्यादा सब्सक्राइबर होते हैं Telegram चैनल्स के ऊपर भी, और उस सब्सक्राइबर के साथ उनका व्यूइंग रेशियो भी बहुत अच्छा होता है। फॉर एग्जांपल हंड्रेड के सब्सक्राइबर है, सो पर पोस्ट के ऊपर उनको फिफ्टी थाउजेंड और अबाव भी व्यू मिल जाते हैं। मतलब Telegram के ऊपर आपका एंगेजमेंट बहुत ही ज्यादा अच्छा है। अब जितना ज्यादा एंगेजमेंट मिलेगा आपको, उतनी ज्यादा आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है प्रोडक्ट सर्विस के बिकने की। सो इसीलिए Telegram marketing इंपॉर्टेंट है। और अगर आप सोशल मीडिया पे वर्क कर रहे हो सो मैं आपको रिफर करूंगा कि आपको आपका खुद का Telegram channel भी बनाना चाहिए। ये बात हो गई Telegram marketing क्यों इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं कि Telegram का क्रेज कब से आया। बेसिकली Telegram का क्रेज आया था जब Whatsapp की privacy policy की controversy हुई थी। उसके बाद से लोगों को लगा कि नहीं यार, हमें नए platform पे स्विच करना चाहिए, क्या पता जो हम चैट कर रहे हैं, जो हम शेयरिंग कर रहे हैं हमारे दोस्तों के साथ, हमारे क्लोज वन के साथ, वो सारे मैसेजेस, वो सारा कंटेंट कहीं ना कहीं लीक हो रहा है, वो कंटेंट प्राइवेट नहीं है। ये सारे भ्रम लोगों के दिमाग में आ चुके थे Whatsapp की प्राइवेसी controversy के कारण। इसके बाद लोगों ने नए platform सर्च करना शुरू करा, जिसमें उनको मिला Telegram, जहां पे उनको Whatsapp से ज्यादा अच्छे फीचर्स मिले, जैसे कि वो Telegram पे कम्युनिकेशन कर सकते थे, चैट कर सकते थे अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लोज वन के साथ, ग्रुप बना सकते थे, यूट्यूब की तरह चैनल क्रिएट कर सकते थे। मतलब यहाँ पे Whatsapp से भी ज्यादा एक्स्ट्रा फीचर मिले थे लोगों को, जिसके कारण Telegram की पॉपुलैरिटी बढ़ गई और जो Telegram के डाउनलोड थे वो भी ड्रास्टिकली इंक्रीज हुए। आपको जान के हैरानी होगी कि Telegram के टोटल प्ले स्टोर पे डाउनलोड सौ करोड़ से भी ज्यादा है। सो आपको इससे समझ में आ चुका होगा कि Telegram अब कितना बड़ा platform बन चुका है किसी भी ब्रांड के लिए। अगर उसको अपना प्रोडक्ट सर्विस को मार्केट करवाना है सो Telegram को वो अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकता। सो इसीलिए मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ कि आप Telegram marketing कैसे कर सकते हैं, किस तरह से अपने Telegram channel पे एक अच्छा खासा ऑडियंस बेस क्रिएट कर सकते हैं। सो अगर आप वीडियो में यहाँ तक पहुंचे सो वीडियो पे एक लाइक तो बनता है। सो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे ही whatsapp स्टेबल हुआ, whatsapp की जो प्राइवेसी कंसर्न्स थे, controversy थी, वो स्टेबल हुई, लेकिन इसका बेनिफिट, इसका डायरेक्ट बेनिफिट Telegram को मिला, क्योंकि यूजर्स को एक नया टूल मिला एक्सप्लोर करने के लिए, जहां पे उनको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स मिले एज कंपेयर टू whatsapp, जहां पे उनके पास कोई भी लिमिट नहीं थी किसी भी फाइल को शेयर करने की। आपके पास कितनी भी जीबी की फाइल है, सो आप Telegram से इजीली शेयर कर सकते हो, ट्रांसफर कर सकते हो। अनलिमिटेड चैनल्स पे आप मेंबर्स ऐड कर सकते हो, आप खुद का चैनल क्रिएट कर सकते हो, ग्रुप क्रिएट कर सकते हो, और एक से एक बेहतरीन फीचर Telegram पे मिले। इसके बाद Telegram का क्रेज और बढ़ा और जो ऑनलाइन बिजनेस सेलर्स थे उन्होंने भी अपने Telegram के खुद के चैनल बनाना शुरू किए, ग्रुप्स बनाना शुरू किए, क्योंकि Telegram पे आप दो लाख से भी ज्यादा लोगों को ग्रुप में ऐड कर सकते हो। सो ये कुछ ऐसे अट्रैक्टिव फीचर्स थे जिसके थ्रू Telegram की पॉपुलैरिटी बढ़ती चली गई। कुछ और फीचर मैं आपको Telegram के बताऊं तो जिसमें सबसे पहला आता है कि यहाँ पे आप Telegram के बहुत सारे बोट्स आते हैं, उनको आप इंटीग्रेट कर सकते हो। Telegram पर मैसेज पहले से शेड्यूल कर सकते हो। एक और मस्त फीचर मैं आपको बताता हूँ, ऑटो डिस्ट्रैक्शन वाला फीचर, जहाँ पे जो आपका मैसेज है वो ऑटो डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा, मतलब डिलीट हो जाएगा एक पर्टिकुलर इंटरवल के बाद, जो भी टाइम आप सेट करोगे। इसके कारण एक अर्जेंसी क्रिएट होती है जिसका बेनिफिट डायरेक्टली बिजनेस ओनर्स को मिलता है। सो ये कुछ ऐसे फीचर्स थे जो कि बिजनेस फ्रेंडली भी थे और जो नॉर्मल यूजर आता है उसके लिए बहुत बेनिफिशियल थे। अब मैं आपको वीडियो में ये नहीं बताने वाला हूँ कि Telegram पे चैनल बनाना कैसे, Telegram को यूज कैसे करना है, ये सब चीज़ें आपको ऑलरेडी आती होगी। लेकिन अगर आपको ये भी सीखना है तो इसके लिए मैं डेडिकेटेड सेपरेट वीडियो बहुत जल्दी लेके आ जाऊंगा। पहले आज की वीडियो में हम बात करते हैं कि Telegram channel पे हमें ऑडियंस बेस क्रिएट कैसे करना है। इसके मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा। सबसे पहला एक्सक्लूसिव कंटेंट। अब एक्सक्लूसिव कंटेंट होता क्या है? ऐसा कंटेंट जो आप आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं दे रहे हो, ऐसा कंटेंट आप आपकी वेबसाइट पे नहीं दे रहे हो, ऐसा कंटेंट आप आपके यूट्यूब चैनल पे नहीं दे रहे हो, वो कंटेंट आपको आपके Telegram पे देना है। आप खुद सोचो कि Telegram पे आपको एक पर्सन सब्सक्राइब क्यों करेगा, आपके ग्रुप को ज्वाइन क्यों करेगा? अगर उसको कुछ वैल्यूएबल कंटेंट, कुछ एक्सक्लूसिव कंटेंट मिलेगा तभी तो वो आपके Telegram channel को ज्वाइन करेगा। सो आपको कुछ ऐसा एक्सक्लूसिव कंटेंट वहां पे Telegram पे देना है जिसके थ्रू लोग अट्रैक्ट होकर आपके Telegram channel को ज्वाइन करें। अब एक्सक्लूसिव कंटेंट में क्या चीजें आती है? फॉर एग्जाम्पल, आप सोशल मीडिया पे digital marketing सिखाते हो, आप digital marketing से रिलेटेड आप पोस्ट करते हो, वीडियो क्रिएट करते हो, शॉर्ट वीडियो क्रिएट करते हो जिसको हम बोलते हैं रील्स। आप कंटेंट रेगुलर पोस्ट कर रहे हो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, जहां पे आपके पास एक डिसेंट सा ऑडियंस बेस है। अब उस ऑडियंस बेस को आपको शिफ्ट करना है आपके Telegram channel पे। सो जो कंटेंट आप आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे दे रहे हो, जो आप आपके इंस्टाग्राम पे दे रहे हो, वो कंटेंट अगर आप आपके Telegram पे दोगे सो कोई लोग आपके पास आएंगे नहीं, ये तो सीधी सी बात है। सो यहाँ पे आपको कुछ दिमाग लगाना पड़ेगा और आपको कुछ ऐसा एक्सक्लूसिव कंटेंट देना पड़ेगा आपके Telegram channel पे जिससे लोग अट्रैक्ट होकर आपके चैनल को ज्वाइन करें। जैसे कि आप digital marketing सिखाते हो, अब इससे रिलेटेड आप एक ई बुक बना सकते हो जिसको आप एक्सक्लूसिव आपके Telegram channel पे ही दोगे। इससे होगा ये कि जो लोग आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हैं वो उस एक्सक्लूसिव कंटेंट को देखने के लिए आपके Telegram channel को ज्वाइन करेंगे। ये सबसे बेस्ट तरीका है सोशल मीडिया के ट्रैफिक को रिडायरेक्ट करवाने का अपने Telegram channel पे।
फिर हम चलते हैं सेकंड तरीके की तरफ, जो कि है ब्लॉगिंग। अगर आपकी खुद की वेबसाइट है और आपके ब्लॉग रैंक कर रहे हैं, और ब्लॉगिंग करना भी बहुत आसान चीज़ है, इसके लिए भी एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए बहुत जल्दी लेके आऊंगा। ब्लॉगिंग होती क्या है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखी है, जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन में आपको दे दूंगा। अब हम बात करते हैं कि ब्लॉगिंग से भी आप आपके Telegram channel पे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा सकते हो। मान लो इंस्टाग्राम मार्केटिंग के ऊपर आपने एक ब्लॉग लिखा था, आपके उस पर्टिकुलर ब्लॉग के ऊपर 5000 विजिटर पर मंथ आ रहे हैं और उसी ब्लॉग में आपने इंटीग्रेट कर दिया Telegram channel के लिंक कि यार इंस्टाग्राम मार्केटिंग आपको डिटेल में सीखनी है तो मैंने एक ई बुक बना के रखी है, सो उसको लेने के लिए आपको Telegram channel ज्वाइन करना पड़ेगा। तो सोचो जो विजिटर्स आपके पास आ रहे थे, 5000 विजिटर्स जो आपके पास आ रहे थे, उसमें से 1000 विजिटर भी आपके Telegram channel पे आते हैं, सो कितनी अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ से आप आपके Telegram channel पे भी एक ऑडियंस बेस क्रिएट कर रहे हो, जहां पे आप आपके प्रोडक्ट सर्विस की मार्केटिंग कर सकते हो। आपके पास एक कम्युनिटी बिल्ड है जिसको फ्यूचर में आप कुछ भी प्रोडक्ट सर्विस सेल कर सकते हो। बस यहाँ पे आपको एक ध्यान देना है कि आपको वैल्यू प्रोवाइड करनी है आपके ऑडियंस को, तभी वो आपके Telegram channel पर टिके रहेंगे, वरना वो एक क्लिक पे आपके Telegram channel को एग्जिट कर देंगे। सो ऐसा तो हमें करवाना नहीं है, हमें उनको टिका के रखना है। आप टिका के आप रख सकते हो अच्छा कंटेंट देके, एक अच्छी वैल्यू देके। सो वैल्यू क्रिएशन आपको Telegram पे भी करना पड़ेगा अपने ऑडियंस को, अपने सब्सक्राइबर को Telegram channel पर टिकाने के लिए। सो ब्लॉगिंग से भी एक अच्छा खासा ऑडियंस बेस आप शिफ्ट कर सकते हो, रीडायरेक्ट करवा सकते हो अपने Telegram channel के ऊपर। फिर हम बात करते हैं third, paid promotion. For example आपके पास पैसा है इन्वेस्ट करने के लिए, सो आपको आपके नीश के Telegram चैनल्स को ढूंढना है और वहां पे आपको मार्केटिंग करवानी है आपके Telegram चैनल्स की। अब Telegram चैनल्स की मार्केटिंग कैसे कराओगे? जो आपके पास एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट था उसी के थ्रू आप आपके चैनल के ऊपर ट्रैफिक को रीडायरेक्ट करवाओगे दूसरे Telegram channel के थ्रू। या इसके अलावा जो भी आपकी स्ट्रेटेजी है, जो भी आपकी मार्केटिंग प्लान है, उसको भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको एक बेसिक सा एग्जांपल दे रहा हूँ। अगर आपके पास इससे अच्छा प्लान है, इससे अच्छी स्ट्रेटेजी है, सो आप उसको भी अप्लाई कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपकी निश के आपको डिफरेंट Telegram चैनल्स मिल गए, अब आपको वहां पे उस चैनल एडमिन से बात करनी है, कम्युनिकेशन करना है, कितना वो चार्ज करेगा प्रमोशन के लिए, और वो अमाउंट पे करके आप उसके Telegram channel के ऊपर अपना प्रमोशन करके अपने खुद के Telegram channel को भी ग्रो करवा सकते हो और अपने प्रोडक्ट सर्विस की सेल भी इंक्रीज करवा सकते हो बहुत ही सिंपल तरीके से। सो ये थे वो तीन तरीके जिसके थ्रू आप Telegram channel को बहुत ही इजीली ग्रो कर सकते हो। अब ये जो चीजें मैंने आपको इस वीडियो में बताई है, ये चीजें कोई भी मार्केटर आपको बताएगा नहीं, क्योंकि ये बिजनेस के कुछ हिडन सीक्रेट्स होते हैं। लेकिन ये सारी चीजें मैंने आपके साथ शेयर करी है जिससे आप आपका बिजनेस भी ग्रो कर पाओ Telegram के थ्रू। एंड अगर आपको एक्सक्लूसिव कंटेंट और देखना है, हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनना है, सो मैंने मेरे खुद के Telegram channel की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, उसको आप जरूर ज्वाइन करें। सो ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने डिटेल में बात करी Telegram marketing के बारे में। सो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक ऑसम कंटेंट के साथ। Thank you so much.